पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। देखिए, पूर्व सांसद जहानाबाद के पूर्व सांसद अरुण कुमार को लेकर एक बड़ी खबर हम आपको बताने जा रहे हैं। जहानाबाद के पूर्व सांसद अरुण कुमार को लेकर जो खबर है वो बड़ी खबर इसलिए है क्योंकि कई बार राजनीति में चीजें ऐसी होती हैं जिसकी जिसका अंदाजा आपने नहीं लगाया होता है, जिसकी कल्पना आपने नहीं की होती है। हम आमतौर पर गणित को दो और दो चार समझते हैं, लेकिन राजनीति का गणित ऐसा नहीं होता है। सियासत का गणित दो और दो पाँच का गणित होता है। तो राजनीति में कई बार जो दिखता है वो होता नहीं है और जो होता है वो दिखता नहीं है। पहेली खत्म, भूमिका खत्म, सीधे खबर पर आते हैं। पूर्व सांसद अरुण कुमार एक बार फिर नीतीश कुमार के साथ जा रहे हैं। नीतीश कुमार और अरुण कुमार के बीच किस तरह की सियासी दुश्मनी रही है और अरुण कुमार ने नीतीश कुमार को लेकर किस तरह की टिप्पणियां की हैं, उन टिप्पणियों की वजह से किस तरह से वो कानूनी मुश्किलों में फंसे हैं, यहां तक कि उनके चुनाव लड़ने पर रोक लगा दी गई थी, ये सबको मालूम है। बिहार की राजनीति की जिनको सामान्य समझ भी है वो ये जानते हैं कि किन मुश्किलों में अरुण कुमार फंसे थे। बावजूद इसके अरुण कुमार और नीतीश कुमार की एक बार फिर दोस्ती हो रही है। जाहिर है जब लालू यादव नीतीश कुमार मिल सकते हैं, अखिलेश यादव शिवपाल यादव मिल सकते हैं, अखिलेश यादव और मायावती एक हो सकती हैं, जो ओम प्रकाश राजभर कहते हो कि भगवान भी आकर कहेंगे तो हम बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे और वो बीजेपी के साथ चले जाएं, तो कुछ भी हो सकता है सियासत में। नीतीश कुमार और चिराग पासवान के बीच किस तरह की दुश्मनी रही है, लेकिन चिराग पासवान और नीतीश कुमार के बीच की केमिस्ट्री भी इन दिनों ठीक है। तो अरुण कुमार को अरुण कुमार को लेकर जो जानकारी हमारे पास है वो जानकारी हम आपको दे दें। अरुण कुमार के जदयू में जाने की चर्चा है और अरुण कुमार जदयू में शामिल हो सकते हैं। हमारे पास जो जानकारी है वो ये है कि अरुण कुमार को अरुण कुमार की मुलाकात सोमवार को या मंगलवार को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से हो सकती है। ऐसी कोई तस्वीर आप देख सकते हैं अगले कुछ घंटों में, अगले कुछ दिनों में कि पूर्व सांसद अरुण कुमार और नीतीश कुमार के बीच मुलाकात हो और अरुण कुमार फिर जदयू में शामिल हो जाएं। अरुण कुमार को लेकर ये खबर भी है, उन जो करीबी सूत्र हैं उनके, उनसे जो जानकारी हमारे पास लगी है, जदयू के कुछ बड़े नेता अरुण कुमार से मिलने गए थे। जदयू के कुछ बड़े नेताओं से अरुण कुमार की मुलाकात हुई और फिर जदयू में आने का ऑफर उनको जदयू के शीर्ष नेतृत्व की तरफ से है। अरुण कुमार ने हामी भरी है या नहीं भरी है ये मैं नहीं जानता, लेकिन ये खबर पक्की है और बिल्कुल पक्की है, डंके की चोट पर बिना किसी गुरेज के मैं कह रहा हूं, अरुण कुमार जदयू में शामिल हो सकते हैं क्योंकि जदयू के बड़े नेताओं के साथ उनकी मुलाकात हुई है। उनके करीबी सूत्रों से जो जानकारी हमें मिली है, धीरे धीरे अरुण कुमार नीतीश कुमार की तरफ बढ़ रहे हैं और नीतीश कुमार और अरुण कुमार की फिर दोस्ती हो सकती है। बहुत बहुत धन्यवाद।